आपने अक्सर महसूस किया होगा कि जो लोग अच्छे काम करते हैं और हमेशा सबका अच्छा सूचते हैं, वो ही लोग जीवन में सबसे अधिक परेशान रहते हैं। वही जो लोग बुरे काम करते हैं, वो अपना जीवन खुशी और चैन से जी रहे होते हैं। अच्छे काम करने वालों को आखिर इतनी परीक्षा क्यों देनी पड़ती है, जबकि जो अधर्म की राह में हैं, वो ही अधिकतर खुश रहते हैं और जिन्दगी का लुट्फ उठा रहे होते हैं। अगर आपके मन में भी यह सवाल कभी आया हो, तो आज हम आपको इसका जवाब देंगे। ये जवाब वो है जो भगवत गीता में लिखा है और श्रीक्रिश्न ने अर्जुन को दिया था। भगवत गीता में वर्णित कथा के अनुसार, जब भी अर्जुन के मन में कोई दुविधा उत्पन्न होती थी, तो वो श्रीक्रिश्न के पास पहुँच जाते थे। एक बार की बात है अरजुन श्रीकृष्ण के पास जाकर कहते हैं कि वो किसी बात को लेकर परिशान है और इसका जवाब वो श्रीकृष्ण से चाहते हैं श्रीकृष्ण ने पूछा सवाल क्या है? अर्जुन ने कहा मुझे यह जानना है कि अच्छे लोगों के साथ हमेशा बुरा ही क्यों होता है वहीं बुरे लोग खुशाल होते हैं अर्जुन के मुह से ऐसी बाते सुनकर श्रीकृष्न मुस्कुराएं और कहा मनुष्य जैसा सोचता है और महसूस करता है वैसा कुछ नहीं होता है बल्कि अज्ञानता की वजह से वो सक्चाई नहीं समझ पाता है अर्जुन उनकी ये बात समझ नहीं पाएं इसके बाद श्रीकृष्न ने उन्हें समझने के लिए क्या कहा वो जानते हैं श्रीकृष्न ने अर्जुन से कहा पार्थ मैं तुम्हें एक कथा सुनाता हूँ उसे सुनकर तुम समझ जाओगे कि हर प्राणी को उसके कर्म के हिसाब से ही फल मिलता है प्रकृती हर किसी को अपनी राह चुनने का मौका देती है अब वो मनुष्य की इच्छा पर निर्भर करता है कि उसे धर्म की राह चुननी है या अधर्म की कथा शुरू करते हुए श्री कृष्ण ने कहा एक नगर में दो पुरुष रहते थे एक पुरुष व्यापारी था जिसके जीवन में धर्म की बहुत महत्ता थी वह पूजा पाठ में यकीन रखता था वह हर रोज मंदिर जाता था और दानधर्म भी करता था और हर रोज बिल्कुल विप्रीत था वह हर रोज मंदिर तो जाता था लेकिन पूजा करने नहीं बलकी मंदिर के बाहर से जुते चपल चुराने उसे दान और धर्म से कोई लेना देना नहीं था समय बीट्टा गया और एक दिन बहुत जोर की बारिश हो रही थी इस वजह से मंदिर में पुजारी के अलावा कोई नहीं था यह बात जब दूसरे पुरुष को पता चली तो उसने सोचा कि ये सही मौका है मंदिर का धन चुराने का अई पंडित से नजर बचा कर उसने मंदिर का सारा धन चुरा लिया उसी समय धर्मकर्म में विश्वास रखने वाला व्यक्ती भी मंदिर पहुँचा दुर्भाग्य से मंदिर के पुजारी ने उसे ही चोर समझ लिया और चिल्लाने लगे वहां लोग एकत्र हो गए और उसे बहुत मारा किसी तरह वो खुद को बचते बचाते वहां से निकला तो दुर्भाग्य ने उसका साथ वहां भी नहीं छोड़ा मंदिर के बाहर वो एक गाड़ी से कक्रा गया और घायल हो गया फिर वो व्यापारी लंगड़ाते हुए घर जाने लगा तो रास्ते में उसकी मुलाकात उस पुरुष से हुई जिसने मंदिर से धन चुराया था उसने कहा आज तो मेरी किस्मत चमक गई एक साथ इतना सारा धन मिल गया ये सब देखकर उसे बहुत बुरा लगा और उसने अपने घर से भगवान की सारी तस्वीरे निकाल दी कुछ सालों बाद दोनों पुरुषों की मृत्यू हो गई मरने के बाद जब दोनों पुरुष यमराज के पास पहुँचे और भले पुरुष ने दूसरे व्यक्ति को देखा तो उसे बहुत गुस्सा आया उसने क्रोधित होकर यमराज से पूछी लिया मैं तो हमेशा अच्छे कर्म करता था दान में विश्वास रखता था उसके बदले जीवन भर मुझे अपमान और दर्धी मिला और इस व्यक्ति ने हमेशा बुरे कर्म किये फिर भी इसे नोटों से भरी पोटली आखिर ऐसा भेदभाव क्योँ? इस पर यमराज ने कहा पुत्र तुम गलत समझ रहे हो जिस दिन तुम्हारी गाड़ी से टक्कर हुई थी वो दिन तुम्हारे जीवन का आखिरी दिन था परंतु तुम्हारे अच्छे कर्मों की वजह से तुम्हारी मौत सिर्फ एक छोटी से चोट में बदल गई तुम इस दुष्ट व्यक्ति के बारे में जानना चाहते हो दरसल इसके भाग्य में राज्योग था मगर इसके कुकर्मों और अधर्म की वजह से वो सिर्फ एक छोटी सी धन की पोटली में बदल गया कथा सुनाने के बाद श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं क्या अब तुम्हें तुम्हारे सवाल का जवाब मिल गया ऐसा सोचना की भगवान तुम्हारे कर्मों को नजरंदाज कर रही है ये बिलकुल भी सत्य नहीं है भगवान हमें कब क्या किस रूप में दे रहा है मनुष्य को समझ में नहीं आता है मगर आप अच्छे कर्म करते रहें तो भगवान की कृपा हमेशा बनी रहती है इसलिए अपने अच्छे कर्मों को बदलना नहीं चाहिए क्योंकि उसका फल हमें इसी जीवन में मिलता है इसलिए मनुष्य का फर्ज है कि वो हमेशा अच्छे कर्म करता रहे क्योंकि श्री कृष्ण ने गीता में भी बताया है कि किसी के द्वारा किया गया कर्म बेकार नहीं जाता है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा